हलो नमस्कार गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग जिस टाइम पर भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत इस पटिकुलर वीडियो में आज की इस मास्टर क्लास में तो कैसे हैं बच्चों आप सब लोग कैसा फील कर रहे हैं अभी हम लोगों ने जो है न्यूटन लॉज स्टार्ट किया है मैं सौरप कुमार डिरेक्टर अकाडमिक्स विद्ध्यमंदर क्लास लिमिटेड आज के सेशन में आपको कुछ बहुत ही मोशन के उपार ठीक है जब हम कंस्ट्रेंट मोशन की बात करते हैं तो इसका बहुत जादा यूज़ डैनामिक्स के अंदर होता है और इसको फिर आगे कहीं भी यूज़ कर सकते हैं इसको वरक एनरजी में भी यूज़ कर सकते हैं रोटेशन के प्राब्लम भी डिज़ाइ जरुत नहीं है इसमें आपको सरफ और सरफ एक चीज़ की जरुत है वो है common sense की जो आप सब के पास है ठीक है तो आज का यह lecture जो है यह जो master class है यह constraint motion के बारे में बात करेंगे हम लोग और constraint motion क्या होता है सबसे पहले सोचें कि constraint motion क्या होता है हमको आपको सबको बच्पन से English में वर्ड constraint पता है क्या है constraint मतलब क्या कि कोई चीज जो आपके लिए रुकावट बन रही है कोई चीज जो आपको constraint कर रही है जैसे इस समय की बात करें आज कल की बात करें तो क्या है वह बढ़े सारे constraints हम लोगों की life में ले आया है कि हम घर से बाहर नहीं निकल सकते हम कही सकते सिमिलरली हम अगर फिजिकली स्कूल जाना चाहें तो स्कूल नहीं जा सकते और बट तो सब चीज क्या है online है वही ऐसे ही चीज जो है constraint motion के अंदर है कि motion के अंदर क्या-क्या रुकावटे हैं क्या चीज़े हैं जो एक को दूसरे से constraint कर रही है और हम उसका कैसे benefit ले सकत जाने के लिए जाने अन जाने में हम लोग constraint motion वैसे भी यूज करते हैं तो चलिए बाश शुरू करते हैं constraint motion की ठीक है तो देखें जैसे आप लोगों ने अभी पिछले class में Newton laws की या classes में कुछ-कुछ examples करे होंगे Newton law को apply करने के तो उन्समें आप क्या मान लेते हो जैसे suppose कर इस पुली से जो है दो ब्लॉक लगे हुए है मैंने कहा एक ब्लॉक यह होगया मेरा और एक ब्लॉक लेटर से यह ले रहे हैं ठीक है यह दो ब्लॉक हमारे लगे हुए हैं पुली से बहुत ही simple question है तभी लोग इसको जानते होंगे मैं कोई भी जो है dynamics की question solve नहीं करूँगा मैं जो आपसे बात करूँगा वो constraint की बात करूँगा तो आप लोगों ने क्या किया जब इस question को solve किया था जब आपके हमारे यहां से आपने अप dynamics को पढ़ा था जब आपने इसको solve किया तो आपने simply कहा कि भई जो है इसका acceleration अगर a है तो इसका acceleration भी a होगा ठीक है और यह बात आपने मान ली बिना किसी question करे हुए क्यों क्यों मान ली आपने इसलिए मान ली क्योंकि आपका common sense यही कहता है आपका common sense कहता है कि जितनी velocity जो है वो block a की है उतनी velocity जो होगी वो block bq ठीक है तो देखते हैं तो देखे जितना अब हमने कैसे कैसे सोचा होगा कि देखे जितना यह आगे चला उतने ही यह बी नीचे गया ठीक है तो अब यह एक एक स्ट्रिंग से करेक्टर है यानि जितनी इस point की विलासिटी उतनी इस point की विलासिटी इस point की उतनी एक question आपने किया होगा इसको हम atwood machine भी कहते हैं यह एक atwood machine है इसमें जो हैं दो masses हमारे लगे हुए दो masses जो हैं लगे हुए लेट अस से कि इसको हमने a mass कह दिया इसको हमने b mass कह दिया और यह पुली हमारी fixed है यह पुली हमारी fixed है ठीक है तो हम तब भी ही कहते हैं कि जितना यह ऊपर जाएगा उतना ही यह नीचे जाएगा यह यह X उपर गया तो यह X नीचे जाएगा इसलिए इसकी velocity V उपर है तो इसकी velocity V नीचे है तो आपने कैसे बाना यह बात को फिर आपने कहा कि जतना है इसका acceleration A उपर है उतना ही acceleration इसका A नीचे है आपने कैसे माना क्योंकि आपने अभी तो common sense से सोच लिया था जब आपको पढ़ाया गया और अगर हम देखें तो यह इनके लिए constraint कौन है, string है, a और b के लिए constraint कौन है, a और b के लिए constraint जो है, वो string है, अब string में क्या है, कि यह string जो है, यह point जितना उपर गया, यह point जितना उपर गया, यह point जितना उ इस तरीके से सिटूइशन हम अलग तरीके के आपको मिलेंगे तो constraint के जो को मैं तीन काटेगरी में डिवाइड कर रहा हूं तो constraint motion के जो questions के जो questions है, उसको हम तीन पार्ट में divide कर लेते हैं, तीन types में divide कर लेते हैं, एक बात हो गई, journal constraints, एक बात हो गई, हमारी string या rod constraint, string या rod constraint, और तीसरी बात हो गई, हमारी wedge constraint, तो आप जो है, हम लोग journal constraint और string constraint के उपर बात करेंगे, ठीक है, wedge constraint की बात, आज के lecture में नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आज के lecture में, जो है, क्योंकि एक दिन में बहुत जादा पढ़ाने से भी क्या होता है, कि आप लोगों को समझ में थोड़ा सा कम होता है, है ना, तो जादा चीज होदाती है समझने के लिए, तो कम समझें, अच्छे से समझें, ठीक है, यह हमारा जो है, वो पूरा प्रयास है, कि जो भी चीज हम आपको इस master class से दें, वो आपको 100% जो है, वो समझ में आनी चाहिए, अब हम देखते हैं कि, जो है, कि string या wedge constraint को हम किस तरीके से use करेंगे, या हमारे पास rod हो, ठीक है, या तो हमारे पास string हो, या हमारे पास rod हो, ठीक है, अच्छा, अब string है, तो string मां दीजे ऐसी है, ठीक है, जैसे suppose करिए कि rod है, तो भी rod जो है थोड़ी मोटी होगी, ऐसे होगी, ठीक है, अच्छा, अब इसके दो end है, string के, ठीक है, लेट उस से इस्ट्रिंग के यह, दो एंड है, एक एंड मन लीज лег asphalt, एक एंड मन लीजे बी, similarly, रॉड के लिए भी कह दीजे, कि रॉड के भी दो END है, एक END है यह, एक END है, भी, ठीक है, अचाने, अब हम यह सभी जानते हैं, अपने, जो भी चीज पढ़ी है अभी तक तजिक्स के अंदर कि string दो पार्टिकल्स को दो बॉडी को दो अब्यक्ट को चला सकती है बट उसके लिए string जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए यानि एक दम स्ट्रेट होनी चाहिए उसके अंदर कोई slackness नहीं होनी चाहिए कोई धीलापन नहीं होना चाहिए यह बात हम लोग जानते हैं similarly जैसे कोई rod है जैसे माली जी यह पैन है मेरे पास एक rod है ठीक है तो यह इस rod को ना तो मैं compress कर सकता हूँ ना में elongate कर सकता हूँ मतलब इसके अंदर elasticity नहीं है समझने मेरी बात कि इसके अंदर elasticity नहीं है similarly जैसे string होगी तो string के अंदर कोई slackness नहीं है ठीक है तो हमने क्या underline position रखी सबसे पहली बात यह हम कहना चाह रहे है आप सभी से कि string there should be no slackness तभी tension की बात होगी तभी सारी बात होगी ठीक है no slackness ठीक है और rod अगर हमारे पास है rod अगर हमारे पास है तो rod के अंदर मैंने कहा कि ना तो हम उसे compress कर सकते हैं और ना ही हम उसे elongate कर सकते हैं ठीक है तो हम यहाँ पर कहा रहे हैं कि no compression no compression और elongation ठीक है ना तो कोई compression होगा और ना ही कोई elongation होगा ठीक है ना तो कोई compression होगा और ना ही कोई elongation होगा राइट अब इसके लिए क्या हो अब यह सब चल रहा है ठीक है इसके अंदर कुछ blocks बने हुए जैसे यही वाली रस्यां ले ली दिया जैसे ए भी ब्लॉक को connect करने वाली इसमें क्या है block A से एक रस्य जुड़ी हुई है block B से दूसी रस्य जुड़ी हुई है और यह ऊपर नीचे चल रही है और B point की velocity कुछ B B है ठीक है मैं general मान लिया ऐसी कुछ भी ठीक है आपका जैसा मान हो आप उसको वैसे मान लीजे राइट अच्छा अब देखिए कि A का component जो इसके along आएगा अगर मैं कहलूं यह angle alpha है और मैं कहलूं यह angle beta है तो A का component अधर कितना आजाएगा A का component अधर आजाएगा VA cos alpha और B का component अधर आजाएगा VB cos beta अब जो बात में कह रहा हूं उसको बड़े ध्यान से सुने जो बात मैं कह रहा हूं उसको बहुत बहुत ध्यान से सुनिए कि सिर्फ और सिर्फ एकी चीज पॉसिबल है और वो चीज क्या है वो चीज है कि VA cos alpha has to be equal to VB cos beta VA cos alpha has to be equal to VB cos beta क्यों अगर आप कहो कि भहिया आपकी बात गलत है ठीक है तो आप इस बात को कैसे prove करोगे कि मेरी बात सही है देखिए दो option हो सकते है अगर मेरी बात गलत है या तो VB cos beta VA cos alpha से बड़ा हो जाए अगर VB cos beta VA cos alpha से बड़ा हो गया यानि आप कह रहे हो कि string का जो B वाला end है वो ज्यादा तेज चला है A वाला end जो है कम तेज चला है यानि string तूट जाएगी अगर B तेज चलेगा और A हलके चलेगा तो string खिच जाएगी और खिच जाएगी तो तूट जाएगी क्योंकि हम कैसी string लेते हैं हम लेते हैं in extensible string हम कैसी string लेते हैं in extensible string फिर से सुनिए हम कैसी string लेते हैं in extensible string ठीक है तो अगर B end जो है A end से तेज़ चलेगा तो string तूट जाएगी दूसरी बात क्या हो सकती है कि आपको हो कि A end B end से तेज़ चले ले B मान लिजे चला है एक सेंटीमीटर और एक चल जा रहा तेर में दो सेंटीमीटर तो क्या होगा तो string जो है वो क्या कर जाएगी slack हो जाएगी तो उसके अंदर tension खतम हो जाएगी अब वो दो मासों को एक साथ नहीं चला सकती चलाने के लिए दो मासों को जोड के दो अबजेक्ट को दो पार्टिकल को दो बॉडिस को जोड के चलाने के लिए string के अंदर हमेशा क्या रहने चाहिए tension रहने चाहिए समझने क्या रहने चाहिए tension रहने चाहिए समझ में आ रही है मेरी बद चलाने अब जो है इसका मतलब यह है कि जो मैं कह रहा हूँ वही एक बात सकते है कि va cos alpha is equal to vb cos beta यानि यह भी मतलब यह तो formula लिख दिया हमें rule क्या हुआ rule हुआ कि the direction जो velocity है ends की string की वो along the string जो होगी वो क्या रहनी चाहिए same रहनी चाहिए so the velocity the velocity of the ends of the string along the string should be safe तो जो दो end है उन दोनो end की velocity along the length of the string क्या रहनी चाहिए same रहनी चाहिए same logic किस के लिए लगेगा rod के लिए लगेगा चलिए rod के देखें जबार के बारे में बात करें rod के इस end की velocity लेने भी है इस end की velocity लेने भी है जिस direction जिसका मना है वो ले ले ठीक है आप चाहें तो इस वीडियो को pause करें और अलग-अलग direction में velocity लेके लिखके देख ले ठीक है कोई problem नहीं आई ठीक है यहाँ पर मान ले मैं कह रहा हूँ angle theta 1 और यह angle मान लेजे मैं कह दे रहा हूँ theta तो मैं क्या कह रहा हूँ मैं यह कह रहा हूँ यानि दोनों end की rod की speed along the length of the rod क्या रहनी चाहिए constant रहनी चाहिए constant मतलब equal रहनी चाहिए ठीक है अच्छा अगर ऐसा ना हो तो क्या होगा ठीक है फिर वही बात जो मैंने पहले कही थी कि अगर va cos theta 1 बड़ा हो जाए vb cos theta 2 से तो क्या होगा rod compress हो जाएगी rod क्या हो जाएगी compress हो जाएगी तो वो possible नहीं ठीक है अगर मैं ऐसे लिख दूँझे से एक बार के लिए आप लोग जिससे कि आगे भी notes से refer कर लें जोग नोट को ने लिए जाएगी आपको va cos theta 1 अगर greater है vb cos theta 2 से ठीक है तो यह possible नहीं है यह possible क्यों नहीं है क्योंकि हम कह रहे हैं कि rod will compress rod क्या हो जाएगी compress हो जाएगी ठीक है अच्छा दूसरी बात क्या हो जाए अगर हम कहने कि vb cos theta 2 is greater than va cos theta 1 यह हो जाए तो यह बात भी possible नहीं है यह बात भी possible नहीं है तो क्या होगा अगर ऐसा हो जाए तो rod will elongate अगर देखिए b end की velocity a end की velocity से ज़्यादा हो जाए तो rod क्या हो जाएगी खिचके लंबी हो जाएगी जो possible नहीं है rod की length तो क्या रहनी है constant रहनी है यही constraint है यही constraint है constraint आपके पास क्या है आपके पास जो एक चीज़ है जिसे आप change नहीं कर सकते हो वो क्या है वो यह है कि length of the rod and length of the string cannot be changed तो इस case में क्या होगा rod will elongate तो इसलिए यह नहीं होगा ठीक है इसलिए सिरफ और सिरफ क्या हो सकता है सिरफ और सिरफ यह हो सकता है कि भई दोनों end की speed जो है along the length of the rod जो रहे हो same रहे तो यानि rod और string के constraints यह कहते हैं कि अगर कोई भी motion हो रहा है इसके अंदर तो rod और string तो जब कभी भी आप इसको करेंगे तो क्या करेंगे भईया इसके जो है दोनों end की velocities को उसका component ले लेंगे कि इसके along rod यह string के length के along अब बात आती है कि ज्ञान हो गया ही ठीक है अब ग्यान का क्या फाइदा जब तक numerical ना हो numerical कम होंगे जब numerical करेंगे तो चलिए numerical करते है ठीक है और जो numerical में choose कर रहा हूँ वो numerical ऐसे वैसे numerical नहीं है खाली वो numerical IIT में आये हुए numerical है ठीक है और IIT के भी advanced exam में आये हुए numerical है यानि हम असली question की बात करने जा रहे है ठीक है तो कुछ वैसे वहां से IIT का है हुए question और कुछ हमारी तरफ से question जो आपको क्या लेके आएंगे एक्सपराइज लेके आएंगे general string rod constraints ठीक है उसके बाद पुली constraints की बात करते हैं फिर Newton law के questions आपके जो regular class चल रही है उसमें आपको कराई ही जा रहे है ठीक है चलिए एक question लेते हैं बड़ा famous question है I think काफी सारे लोग जबहाँ पर ये question आपको दिखेगा ठीक है इसका use तो अपसे लेके और आप कह सकते हो कि rotation तक चलता रहेगा बड़ जो velocity का relation हम आज कर देंगे वो तो आज ही हुआ उसका मज़ा जो है तो आज हो ये ऐसे समझ लिजे कि floor है और दिवार है जैसे जमीन है और दिवार है कोई भी आपके कमरे का कहीं में एक बार जमीन देखे और एक बार दिवार देखे आज में करेंगे हमारा आज क्या है सरफ constraint पढ़ने का हमारा आज काम क्या है constraint पढ़ने का ठीक है ये angle मान लिजिए हमें दिया हुआ है theta जमीन के साथ जो ये rod ये जो सीड़ी जो भी चीज है ये कितना angle बना रही है theta angle बना रही है ठीक है इसके दो end हो गए ये end a हो गया और ये end हमें किसी एक end की velocity बता है और दूसरे end की velocity निकाल रही है ठीक है suppose कर लीजे कि question आपसे कहता है कि a जो है va velocity से नीचे आ रही है question आपसे कह रहा है कि end a जो है va velocity से नीचे आ रहा है और problem आपसे पूछ रही है question आपसे पूछ रहा है find the velocity find the velocity of end B, find the velocity of end B, ठीक है, constraint क्या है, constraint क्या है question में, question में constraint है कि length of the rod cannot be changed, question में constraint क्या है, कि length of the rod cannot be changed, ठीक है, चले, बहुत बढ़ी आपा, अभी हमने आपको बताया, क्या बताया वही, हमने बताया कि along the rod, along the strength क्या रहता है, दोनों end की velocity जो रहेगी, वो क्या रहेगी, सेम रहेगी, ठीक है, अच्छा, ये angle theta है, तो इतना तो सभी लोग जानते होंगे, कि ये angle जो होगा, 90 minus theta हो जाएगा, ये angle जो है, 90 minus theta हो जाएगा, अच्छा, ये भी आप लोग अपनी, जो है common sense से, कह सकते हो, वैसे एक बात बताऊ, common sense is a sense which is not common, ये हिंदुस्तान में बड़ी अच्छी बाती है, कि लोग कहते है common sense होगा, लेकिन जो research कहती है, वो ये कहती है, कि common sense is a sense which is not common, ठीक है, चलिए, तो अब भी वाला जो part है rod का, जो भी हमने लिया हुआ है, वो किदर चलेगा, भी आप ऐसे सिड़ी रखो, खिसकेगी जमीन पे, ना, खिसकेगी तो इसका मतलब b point जो है आगे की और चलेगा, ठीक है, यानि velocity, जो speed हो गई b की, वो किदर हो गई, आगे की तर, अच्छा, पढ़ हमें तो इससे कोई हुआ है, हमें क्या चाहिए, हमें तो along the road चाहिए, हमारे लिए क्या फैदबन, हमारे लिए फैदबन दे कि हम क्या पता कर ले, along the road पता कर ले, ठीक है, तो along the road देखते हैं, अब a का component इधर की तर, तो v कितना हो जाएगा, v a cos 90-theta, यानि v a sin theta, यह जाएगा, जब v b का दे vertical, vertically opposite angle, जाना, geometry 6th class की, 7th class की, ठीक है, चलिए, तो यह क्या, v b cos theta, क्या, v b cos theta, अच्छा, अभी हमने बताया आपको, क्या बताया, कि दोनों end की velocity जो होगी, along the road क्या रहेगी, सेम रहेगी, ठीक है, चलिए, तो हमने लिख दिया, फिर, सेम कर दी velocity, हमने का कि, v a sin theta is equal to v b cos theta v a sin theta is equal to v b cos theta, हमें क्या find करना है, हमें v b find करना है, तो v b क्या हो गया भईया, तो v b हो गया, v a into sin theta upon cos theta, सब लोग जानते हैं भई, sin theta upon cos theta क्या होता है, sin theta upon cos theta, अर यह तो बड़ी difficult बात हो गई, नहीं भई, sin theta upon cos theta क्या होता है, 10 theta होता है, यह तो 10th में पड़ाता है, अध्यान आगया, रेसर बोर्ड में पड़ाता है, बोर्ड से पहले, अब तो बोर्ड देवें चार महीं नहीं होगे, भूल गया, तो क्या है, sin theta upon cos theta क्या हो गया, 10 theta हो ठीक है, so v b is equal to v a tan theta, अंसर आगया, iat में आए होगा, तीन गुंबर का सवाल, देखी एक लाइन में हो गया, ठीक है, इती में आए, नीट में आए, जेई में आए, ठीक है, question तो यह है, physics तो यह है, इसमें तो कोई ऐसा नहीं है, कि भाई, अलग-अलग है, सब कुछ जो है, concept जो रहते हैं, उसे, अब जो है constraint था, यह क्या constraint था तो क्या मैं किसी और तरीके से भी कर सकता हूँ, इस question को, आपका दिमाग का presence कैसे खाम करेंगा, चलिए, देखते हैं किसी और तरीके से कैसे कर सकते हैं, सब्सक्राइब कि किसी भी समय पर यह वाली जो length है, यह x है, यह वाली length जो है, यह y है, और rod की length जो है, कह सकते हैं, जो जमीन, ground पर जो length है, वो x है, जो वाल, दीवार पर length है, वो y है, और जो rod की length है, वो कितनी है, l है, ठीक है, चाथ, तो अब हम alternative method की बाद कर रहे हैं, हम elliter की बाद कर रहे हैं, अब हम अमेज छोटा method तो कर लिया, लेकिन अलग-अलग method इसलिए बताने जरूरी होते हैं बच्चों, कि कब दिमाख में कौन सा method आए, कौन सा उस समय ध्यान आ जाए, कौन सा जल्दी हो जाए, ये किसी को नहीं पता होता है, ठीक है, तो इसलिए दो-तीन method जो है, वो पता होने बड़े जरूरी होते हैं, ठीक है, अगर जिस जिस problem में possibility है, हम हमेशा, खास और से मै है, अपने students को एक से जादा method बताने की कोशिश, कोशिश करता हूँ, इसलिए करता हूँ, कि जिससे की आप सभी लोगों को, वो जो है, समझ में आए, कि भई, जो है, अगर हम ये वाला भूल गए, तो दूसरा वाला यूज़ कर लें, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, अच जानते हैं, आप लोग भी जानते हैं, ठीक है, उसी का योग कर लेते हैं, ठीक है, इसमें यहाँ पर देखोगे, तो क्या लोग कहोगे, भई, कहोगे, x square plus y square is equal to x square, x square plus y square is equal to x square, लिख सकते हैं, कोई परशानी नहीं होगी, किसी को इस बात में, अच्छा, अब परशानी तो नहीं हो रही है, अच्छा, लेकिन हम 11 में आ गए हैं, हमने एक नहीं चीज़ सीखी थी, थोड़े दिन पहले, क्या सीखी थी, differentiate करना, क्या सीखा था, differentiate करना, उसे differentiate कर दिया जाए, अच्छा, x और y और l में, क्या constant है, और क्या variable है, तो देखिए, जैसे यह cd जो खिसक कि नीचे की और, तो x बढ़ेगा, बोलो हाया न, x बढ़ेगा, y कम होगा, जैसे यह cd नीचे की सकती चली जाएगी, y की value क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, और जैसे यह cd खिसकती जाएगी, x की value क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, यानि हर instant पर x और y क्या ह होंगे चेंज होंगे हर इंस्टेंट पर X और Y क्या होंगे चेंज होंगे अच्छा अब X और Y अगर चेंज होंगे तो क्या L भी चेंज होगा नहीं भई ल कैसे चेंज होगा ल तो स्विडी की लेंथ है रोड की लेंथ है वो तो x square प्लस y square जो रहेगा वो क्या रहेगा l square के ब्रादर रहेगा ठीक है चलिए तो differentiate कर दिया जाए इसको time के respect में ठीक time के respect में क्या कर देते हैं differentiate कर देते हैं चलिए करते हैं तो 2x into dx by dt plus 2y into dy by dt l constant है इसलिए उसका differential j l constant है इसलिए उसका differential 0 ठीक है 2 से 2 cancel हो गया तो भहिया x into dx by dt plus y into dy by dt is equal to ठीक है बीटा I think everybody is okay अब dx by dt जो है वो क्या है वो velocity of b है dx by dt क्या है वो velocity of b है खुल-खुल है ठीक है dy by dt क्या है velocity of a है dy by dt क्या है velocity of a है but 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 हम use कर रहे है calculus calculus measure करती है rate change ठीक है तो x तो बढ़ रहा है इसलिए dx by dt क्या होगा positive होगा और y घट रहा है इसलिए dy by dt कैसा होगा negative y का rate कैसा है negative y का rate कैसा है negative ठीक है इसलिए minus dy by dt किसके बराबर होगा वीवी के बराबर होगा और dx by dt किसके बराबर होगा वीए के बराबर होगा यह बात बिल्कुल कुई गाट बाग लें लिख लें याद कलें दिमाग में बिठा लें हर चैप्टर में हर अल्टरनेट कोईशन में ये बात काम आती है क्योंकि जब कैलकुलस रेट को मेजर करता है तो रेट का मेजरमेंट जो है ऐसे होता है कि कुछ जो चीज बढ़ रही है वो समझने मेरी बाग को ठीक है चलिए लिख लेते हैं साइड में कि क्या पॉजिटिव और क्या ठीक है समय लगा रहा है एक कुश्चन के अंदर ठीक है हर कुश्चन में थोड़ा थोड़ा समय लगाएंगे बट मैं चाहता हूं कि वीडियो आप एक बार देख लें आपके ज हूं एक साइड में ऐसे करके कि लिएटी जो है वह है वह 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 है और 1-2y by dt जो है वह रिजन समझ में आ गया क्यों मैं शॉट में लिख दूं क्या एक्स इंक्रीस कर रहा है और वाई डिकरीज एसे लिख सकते हैं अपवर्ड एरो का मतलब increasing downward arrow का मतलब decreasing ठीक है upward arrow का मतलब increasing downward arrow का मतलब decreasing ठीक है समझ गए बत चलो अब फटाफट इसके placement करती जाए हमें dy by dt निकालना था तो हम लोग लिख देते हैं इसको मैं ऐसे लिख देता हूं कि dx by dt is equal to minus y upon x dy by dt dx by dt हो गया vb जो मुझे निकालना था is equal to minus dy by dt हो गया मेरा dy by dt हो गया मेरा sorry यह मैंने उटा लिख लिए यह va है और यह va तो यह हो गया मेरा va और y upon x क्या हो गया इस triangle से देखेंगे तो y upon x हो गया 10 theta इस triangle से देखेंगे तो y upon x क्या हो गया 10 theta तो vb is equal to va 10 theta तो फिर से हमें same answer जो पहले obtain हुआ था वही answer जो है वो फिर से अप्टेन हो नहीं था वही answer तो अप्टेन हो नहीं था क्यों नहीं था तो यह एक question ठीक है चलिए अगले question को देखते हैं मुझे मेजर कि सब लोगों के question समझना है अच्छा एक iit का आया हुआ question लेते हैं यह iit में भी आया है और यह need media ठीक iit में भी आया है और यह question need media इस question को देखते हैं कि आपको देखके बड़ा मज़ा आएगा क्योंकि आपको लगेगा कि बड़े सुस्ते में number जो है वह मिल जाते हैं अगर हम ध्यान से प्राही करें तो कि वह सारे लोग ना ध्यान से प्राही नहीं करते हैं और फिर सोचते हैं कि भई नहीं हो रहा है नहीं सेलेक्शन हो रहा है है ना और दुनिया भर की बाते के में लगते हैं दुझोंकि यह कूशन है कि कह रहा है कि यह ब्लॉक है घूब पूलि आ किंद रहे है और पूली को कित्ती क्यारा है कि ब्लॉक की या वह ? find the speed of curve so i think it is an easy one for all of us right सबसे पहरी बात जो हमने सीखा हम उस पहले आभल करें हमने सीखा आज क्या हमने सीखा string rod constraint सबसे पहले तो सीखा इस्तिमाल कर ले जाँ ठीक है तो भही ये speed इसको आप यू से नीचे खेच रहो यानि यह एंड यू से उपर गारा है ठीक है बट ब्लॉक कैसे चलेगा फ्लोर पे ब्लॉक क्या हवा न उड़ेगा यह सिकर क्या रॉकेट बन जाएगा नहीं भी ब्लॉक रॉकेट तो नहीं बन सकता ब्लॉक तो जमीन पर किसे गा ना उसके बात की बाद में देखे जाएगी बट हमसे इस इंस्टेंट पर पूछा हुआ है जो कश्र पूछा जाता है वो इस इंस्टेंट की बात कर रहा है और बहुत लॉंग टाइम की बात करेगा तो बताएगा ठीक है इस इंस्टेंट की ब अगर स्ट्रिंग के इस एंड की स्पीड यू है तो तो वी का कंपोनेंट तो आएगा अलॉग देस्ट इस त्रिंग वह कितना आएगा भी तो कंपोनेंट और बी अलॉग देस्ट इस त्रिंग कंपोनेंट और वी अलॉग देस्ट इस त्रिंग हर पॉइंट किती व्लॉष्टी से मूव कर रहा है यू से कर रहा है तो जो एस ब्लॉख में फसी हुई string है इसका भी जो point है वो कित्ती विलास्टी से टेड़ा जा रहा होगा U से यानि V cos theta को किसके बराबर होना होगा V cos theta को U के बराबर होना होगा ठीक है तो हमने लिख दिया भाईया कि V cos theta जो होगा वो किसके बराबर होगा U के बराबर होगा यानि वीकी वेली क्या होगी वीकी वेली होगी यू अपान एक लाइन लिखी चार नंबर मिल गए एक लाइन लिखी और चार नंबर मिल गए यानि आप आयाटी रुड़की से आयाटी दिल्ली पहुंच सकते हैं चार नंबर ठीक है चार नंबर में आप प्राइवेट मेडि देखा ठीक अच्छा इस बात होगी स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट की अब बात आती है क्या कोई और भी कंस्ट्रेंट है यहां किसी और चीज का फायदा उठा सकते हैं कोई ऐसी चीज है जो चेंज नहीं हो रही है कि कुशन में अल्टरनेटर मेथट की बात करते हैं ठीक है वहीं देखें कोशन देखो कोशन कोशन देखते रहो क्या चीज समझ में आई कोशन देखती यह समझ में आ रहा है कि चाहें कुछ भी हो जाए पुली फिक्स है और जमीन भी फिक्स है पुली फिक्स है और जमीन भी फिक्स है ठीक है तो पुली और जमीन के बीच का जो डिस्टन्स है ना पुली और जमीन के बीच का जो डिस्टन्स है यह चेंज नहीं हो सकता है जो ब्लॉक चल ला है इस डिरेक्शन में यह जो है इतनी हिस्सा इसको हमने ले लिया कुछ एक्स और इतना हिस्सा जो है यह वाला फुली से लेके और यहां तक का इसको ले लिया ले सकते हैं आपका बनोव एक्स से लेके देट्स तरस एक्षन आपके आपका उमना हिसा तो कुछ है नहीं कि आपको एक्स और य G लेना ही ठीक हमने ह्सी य लिए अब इस पेimentos को आपका हम और अच कि थिए स्कूरु heps h square is equal to y square. क्या चीज़ constant? h constant. क्या चीज़ constant? h constant. ठीक है? फिर से क्या? फिर से calculus, फिर से differentiation. ठीक है? So 2x dx y dt h का differentiation 0. जो constant है उसका differentiation 0. is equal to 2y into dy by 2y into dy by dt. ठीक है? दो से दो cancel होगे हैं. बढ़े 2 और 2 मिलके गोमने चलेगे. कायब होगे हैं ठीक है? उनके बारे में बात मीट होगी है. तो dx by dt. dx by dt जो speed of clock है. is equal to y upon x into dy by dt. अच्छा, dx by dt कह है? dx by dt velocity वो है, जो हमें find करनी है. dx by dt कह है? वो velocity है, जो हमें find करनी है. y upon x इसमें क्या है? x upon y होता है cos theta. यानि y upon x है sec theta, यानि 1 upon cos theta. ठीक है? और dy by dt कह है? dy by dt वो है, जिससे speed से ये उपर वाली string खिच रही है. किसे speed से खिच रही है? किती speed से खिच रहा है? u speed से. किती speed से खिच रहा है? u speed से. तो क्या लिख दिया जा रही? u divided by cos theta. और या से मांसों दुबारत से. फिर से क्या मिल गया आपको? वही answer मिल गया रही है. u upon cos theta और u upon cos theta. तो अब ये दोग सवाल करके एक बात तो समझ में आ गई हमांगे. कि हमने आपको rope string constraint क्यों सिखाया? rope string constraint हमने आपको इसलिए सिखाया जिससे कि आप जो है question को असानता से कर सके. बिना calculus के इस्तिमार के कर सके. क्योंकि बच्चे 11 क्लास में मैंने देखा है calculus में घवराते हैं, डगते हैं, तो जितने हम आवाइड कर संगे calculus को उतनी आवाइड करते हैं, ठीक है? कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी बात है, हमने आपको दो नमेठर बता दी है, आँसा तो मैंने नहीं कहा calculus यूजज़ नहीं करना है, कठे नुद्री नहीं होती है, बट डर होता है, ठीक है? उस डर की वज़ा से क्या होता है, कि बच्चे calculation नहीं कर पाते हैं, उसको differentiate नहीं कर पाते हैं, integrate नहीं कर पाते हैं, limits नहीं रख पाते हैं, और so and and so, तो इसलिए हम लोगों यह जो method है, यह उन बच्चों के लिए खास्त और से है, जो maths को मैं calculus नहीं कर रहे हैं, ठीक है? यह calculus नहीं करना चाहाँ है, ठीक है? तो और देखिए, दूसरी बात क्या है? टाइम बेच रहा है, एक लाइन में हो जा रहा है, यह तीन तीन चार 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 लिखनी पड़ रही है, फिर आपको plus minus भी धान रखना पड़ेगा कि length increase हो रही है, तो plus length decrease हो रही है, तो minus, तो यह सारी बातों को भी जो है हमें धान रखना हो ठीक है? चलिए, तो अब हम मेथर सारे बता लिए, दोनों मेथर बता लिए, यहाँ पर जो लख सकते हैं, ठीक है? और अब हम जो questions करने जा रहे हैं, वो हम बिना calculus के questions को करें है, ठीक है? देखते हैं, एक और question, बहुती सुंदर question है, यह तो रजिट support है हमारे पास, और इन दोनों रजिट support की बीच मे एक रिंड है, यह रॉड में एक रिंग है, और इस रिंग दिए के पास होती हुई, शेगा पीओ, और एक ब्लोक से फनक हुए, ठीक है, ठीक है? यह पुली यहां को ठीक है यह एंगल पुछ हम ले लेते हैं 30 डिए यह हमने कुछ एंगल ले लिया 30 डिए और यह हमने कह रही है यह रिंग चल रही है इदर कुछ 10 मेटर पर कि यह रिंग इदर चल लेगा राइट वर्ड कित्ते से 10 मेटर पर 30 सेकंड यह 10 मेटर पर सेकंड तो हमें बताना है कि यह जो ब्रॉक है वो कित्ती स्पीड से निचे जाएगा यानी जो पूछ रहा है हमसे हो क्या रहा है कि फाइंड दा वैल्यू और वजलो यह रही हमें क्या बता दो वी की बैल्यू अठीक है चलिए इस्ट्रिंग कंस्ट्रेंट करेंगे वे इस्ट्रिंग करेंगे एंड एंडर नहीं करेंगे मन्हो नहों अखर सीख लिया है, वो calculus का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो लोग calculus का इस्तेमाल करना चाहें, उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि यहां पर constraint यह है कि pulley और rod के बीच की distance change नहीं हो सकती है, क्योंकि pulley में fix है और rod जो है वो भी दो callers के बीच में fixed है, ठीक है, दो caller या दो operator support ज यह दर चल जा है, तो भैया यह देखो, यह B से नीचे, यह B से नीचे, यह B से यह B से यह B, यह B वी से यह B वी से यह B, अब यह जो है इधर चल रही है, इसका इधर तर्फ चल रही है, तो इसका component इधर अगर हम लेंगे, तो क्या लिखेंगे है, कि V is equal to 10 cos 30, ज़के अब यह वाला इन इधर जा रहा है तो इसका component इधर कितना आ जाएगा इधर आ जाएगा 10 cos 30 सब्सक्राइब जाएगा 10 cos 30, cos 30 कितना होता है, cos 30 कितना होता है, cos 30 कितना होता है, ध्यान करों कितना होता है, root 3 by 2, ठीक है, so V is equal to 10 into root 3 by 2, तो इस V की value गटा हो गई, इसकी 5 root 3 meter per second, इसकी velocity कितनी होगी पेटे, 5 root 3 meter per second, ठीक है, संपल, एक और question देखा जाए, एक और question देखा जाए, तो हम जो question कर रहे हैं, जो question कर रहे हैं, इसे लोट constraint पे भी कर रहे हैं, और ये questions बहुत सरल है, अगर आप लिख सकते हैं, तो आप देख रहे हो कि एक line लिखने में, आपको 4 number सीदे सीदे में ठीक है, इससे अच्छा क्या हो स इसका स्टेमाल ने, इसका स्टेमाल ने, ठीक है, तो एक सिटूर्शन बना रहे हैं, तो ये देखे, ब्लॉक टूपर से स्टेम गई, और स्टेम जो है, ऐसे जाके इस ब्लॉक पर अठा चाहिए, ठीक है, हमें दिया हुआ है कि ये ब्लॉक जो है, इधर 6 मीटर 50 से स्टेमाल चाहिए, 6 मीटर 30 से चल रहा है, ठीक है, तो और ये एक हमें दिया हुआ है, यहाँ पर ये एंगल जो है, इस ब्लॉक की स्पीड बता है, जो ब्लॉक ग्राउंड पर है, उसकी स्पीड बताई जाए, ठीक है, तो जो ब्लॉक ग्राउंड पर है, उसकी हमें स्पीड बतानी है, ठीक ह तो यह देखिए कि speed जब आप block की ground की बात आगर जब आप करते हो बेटा तो एक चीज समझो कि block जो है वो कैसे चलेगा वो तो ground पर ही चलेगा ठीक है अच्छा block जब ground पर चलेगा तो किदर चलेगा इधर left की तरफ चलेगा ठीक है तो जो block की speed हो गई वो इधर कितनी हो गई छेया ठीक है अच्छाए अब आप देखो कि यह 6 meter से लेट की तरफ चल रहा है यादी यह पॉंट 6 से चल रहा है यह पॉंञ्ट 6 होनी चाहिए उसकी वेलीव 6 होनी है जो V का component along the string आएगा उसकी value कितनी होनी चाहिए? 6 होनी चाहिए. ज्यानी हम कह रहे हैं कि V cos 60 should be equal to 6. cos 60 कितना होता है? 1 by 2. ठीक है बड़ा हम लोगो ना बड़े सारे बिच्चों को पलाता हूं को values याद नहीं रहती हैं. values तो याद रखने पुड़ेंगे बई है ना? तो 6 चूजा कितना हो गया बड़ा? 12 मेटर पर सेक्ट. ठीक है? मदा आया? और कर आपने क्वेश्चन. ये क्वेश्चन और देखते हैं. ये क्वेश्चन भी जो है मुझे ध्यान ने किसी एक्जाम में आया हुआ है. कौन सा ए और बहुत फ्यमस क्वेश्चन है. इस क्वेश्चन तो देखा जाए जाए जड़ा? ये एक ब्लॉक से लगा हुआ है. और इस ट्रिंग को कित्ती स्पीड से खेचा जा रहा है? यू स्पीड से खेचा जा रहा है. ठीक है? प्वेश्चन कहा रहा है. और इस ट्रिंग को कित्ने स्पीड से खेचा जा रहा है? यू से खेचा जा रहा है. चलिए. तो फिर से क्या यूज करा जाए? फिर से यूज करा जाए. यू से खेचा नीचे तो यह भी यू से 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 यह भी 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 य व्लॉप तक न κάंट हो घुतकी ऐसका आलों टाशंट हो गया लाउंग श्待 कंपोनेट कितना हो ग्याक और यह किस के के ब्रा वर होना चाहिए क्योंकि फॉइक का हर पॉइंट किस मूव कर रहा है जुसे मूव कर रहा है इसलिए की की वेल्यू क्या हो गई ही भैई नोफ लिए वन की वेल्यू क्या हो गयी उ पाउं यह सिट्विशन में बना रहा हूं यह कर दो तो यह देखेंगे कि यहां पर हम क्या कर रहे हैं कि यह जो है एक पुलिस्सेस्थ दो ब्लॉकस अटेज्ड है जिए एक का नाम बख लेते हि एक नाम पर्टेया ऑपके सेयों सब्सक्रों कुछ है कि जो ही फ़ाला ब्लॉक जो इधर चल रहा है वह कुछ चल रहा है एधर 8 मेटर परसंट और क्या दिया हुआ है और यह वाला जो एंगल है कि 30 डिगरी है और यह वाला जो एंगल है यह 60 डिगरी है एक एंगल 30 डिगरी है एक एंगल 60 डिगरी है ठीक है फिर क्या पूछ रहे हैं तो पूछ रहे हैं कि यह जो ब्लॉक भी है ना इसकी स्क्रीड बताए तो फिर से भई काम भई है है अब जो है ऐसा लग रहा है कि रूटीन हो गया तो आप सब अपनी स्क्रीन को पॉस्ट करो ठीक है और इसका आंसर निकाला ठीक है मैं आंसर लिख रहा हूं उसके बाद इससे मैच कर लो तो यह इस्ट्रिंग पुली जो है खतम होता है इसको सब्सक्रीं के साथ में खतम कर रहा हूं तो आपने देखो कि कि छोटी सी चीज का हमने कितना बढ़िया फायदा उठाया तो चीजों का फायदा उठा रहे है एक तो लेंथ अप दिस चेंज नहीं हो रही राट चेंज नहीं हो रही इसका फायदा उठा रहे है दूसर फायदा इस बात का उठा रहे है कि टेंशन राट जो है वो जो है टेंशन जीरो नहीं हो सकती और इस टेंड नहीं हो सकती और रॉट कंप्रेश इसी बात का बेंफेट जो है कुल्ट लिया तनी यह जो यह जो इस्की जो इधर आएगी यह तोनों क्या हो जाएए सेम होनी चाहिए, यानि हम कहा रहे हैं कि 8 cos 30 should be equal to v, उन्हें भी माना है ना, तो v cos 60, यह है, तो जोनों विक्वेट कर दिया जाए, चलिए भी फटा फर सब लोग विक्वेट करें, 8 cos 30 is equal to v cos 60, cos 30 की value हो गई, root v by 2, और cos 60 की value हो गई, 1 by 2, तो इसलिए v की value हो गई, 8 root 3, meter per second, तो देखा आपने, कितनी जल्दी से हमने answer निकाला, एक line ही लगा रहे हैं फर question को करने में, तो यही जो है string pulley constraint का जो है, खास्तोर से जो rope constraint इसे हम कहते हैं, उसका मज़ा है, ठीक है, चलिए, अब थोड़ी सी बात करें कुछ pulley के बारे में, थोड़ी सी बात करते हैं, पुली के बारे में, और पुली की बात करने में, आपने जो common sense अभी तक use किया था, उसी को हम किसी दूसरे sense में, उसी को mathematical sense में convert करते हैं, ठीक है, तो आज मैं आपको pulley constraint का एक shortcut बताऊँगा, आज की master class में, मैं आपको pulley constraint का एक shortcut बताऊँगा, और फिर आगे चलते हैं, देखते हैं कितना आज कर पाते हैं, वरना फिर अगली master class में, फिर से आपको जो है, इसी के आगे का हम लोग पढ़ाएं, ठीक है, चलो, तो pulley constraint की बात को अभी परेकरी ली जाए, अगली class की बात अगली class में देखी जाएगी, आज की बात आज, ठीक है, तो जैसा मैंने आपको शुरू शुरू में विल्कुल lecture के बताया कि हम लोग किसी चीज जिसको हम कुछ atwood machine कहते हैं, उसमें क्या होता था? ये block A, ये block B, ये pulley P, ठीक है, ये बना हुआ था, अगर budget support बात करने जा रहे हैं, अब हम किसकी pulley constraint की, किसकी बात करने जा रहे हैं हम लोग, pulley constraint की पुली constraint की हम लोग बात करते हैं, चलिए, तो हमने ये कहा था, कि अब जब atwood machine बनी होती तो जो मास नीचे होता है ये माना जाता है वो भारी है और वो नीचे की दरफ चलेगा, और जो मास उपर बना होता है ये माना जाता है automatically की वो हलका है और वो ऊपर की ओवर चलेगा, तो ये एक standard assumption होता है, इसको explain करने की जरुवत नहीं होती है ठीक है, चुरू की classes में आपको ये बात पता नहीं है, इसलिए हमने आपको बताता है ठीक है, तो इसका मतलब है ये ऊपर चल रहा है, और ये भरसाद जो है, नीठ सकते हैं कि जितना A नीचे जाएगा, उतना ही B जो है उपर जाएगा, जितना A नीचे जाएगा, उतना ही B जो है, वो कादर जाएगा, उपर जाएगा, ठीक है, तो हमने कहा ये कि भाई हम ये कहना चाहा रहे हैं, directly, directly, कि velocity of A with respect to fully is equal to velocity of, अभी मैं ना पूरा नहीं लिख अब आप कहोगे भाईया, आप तो velocity नाम ले रहे हो, और velocity तो वेक्टर होता है, तो ना तो आपने स्क्यूपर वेक्टर का arrow लगाया, और ना ही आपने direction ली, ये तो बड़ी गलत बात है, तो मैं कहां कहा कि मैंने पूरा नहीं लिख दिया, मैं नहीं तो कहां नहीं पूरा वेक्टर का arrow लगाएंगी, अच्छा वेक्टर का arrow लगाने के साथ ही साथ, वेक्टर का arrow लगाते हो तो आपकी उपर जिम्मेदारी आ जाती है, आप जिम्मेदार हो जाते हो, कि direction सही बतानी है, ये आपकी responsibility हो जाती है, तो इसलिए वेक्टर का arrow लगाते हैं तो उससे पहल से अपनी जम्मेदारी का एहसास करना बड़ा जरूरी है और वह जम्मेदारी की एहसास यह है कि भाईया डिरेक्षण तो सही बता दें अगर हम डिरेक्षण सही नहीं बता पाए तो लोग हसेंगे कैसे साइंस के स्टुडेंटों यार वेक्टर साइन लगा रहे हो क्या है है कि हम अप्वर डिरेक्षण पॉजटिव मान ले और डॉणर डिरेक्षण चमें सकते हैं या कुछ बच्चे धान वर्टको पॉजटिव मान के अपवर्र को निगाटिव और विद्धिया मंदर च्लासे वैंधिने कंन शुफ कुछ बाद काफी सारे बच्चे क्या कहते हैं काफी सारी किताबे क्या कि ढरें जिधर मोशन हो रहा हो रहा है Chicago additive design पर के सट खिलाव एक negative भी sign लगा दिया अच्छा negative sign क्यों लगा दिया क्योंकि दोनों की direction opposite है दोनों की direction क्या है opposite है एक उपर जा रहा है दूजा नीचे आ रहा है ठीक है तो किसी को भी आप positive मालो और किसी को भी आप negative मालो यहां पर पुली जो है वो rest पर है पुली को क्या कर दिया आपने fix कर दिया तो अब हम लिखेंगे relative velocity की definition लगा दें तो हम लिखेंगे velocity of a minus velocity of t is equal to minus of velocity of b minus अच्छा हमें पता है we know we know vp is 0 because पुली is at rest, so पुली is at rest therefore va is equal to minus vb which one now if we differentiate it then we will say that both the vectors are equal in magnitude but opposite in direction, ठीक है तो acceleration of a is equal to minus of velocity of a यानि minus sign लगा हुआ है दो vector अगर equal लिखे हुए है negative sign के साथ तो इसका उतलब उनका direction opposite है और magnitude जो है वो same है, ठीक है? तो magnitude of a is equal to magnitude of b तो इसी hypothesis के साथ हम लोग जो लिखते हैं वो at word machine में दोनों के acceleration को equal लिखते हैं, ठीक है? अच्छा, बट हमेशा तो ऐसा नहीं होता है यह तो आप भी जान दो, अब क्या कर रहे हैं? अब हम pulley को move कर रहे हैं, अब हम क्या कर रहे हैं? pulley को move कर रहे हैं और यहां से हम लोग पकड़ेंगे अपना pulley कॉस्ट्रेंट, ठीक है? चलिए, एक जनरल सिचुएशन बना रहे हैं आप सभी के सामने और इसी से हम आगे के derivations का दालेगे हैं, ठीक है? मांगे जे कुछ कुली उपर जा रहे हैं, ठीक है? अगर कहीं पर भी आप कुछ भी माल लीजिए, अगर आपकी बात गलत होगी, आपने सब कुपर जाता हूँ, माल ले हो सकता है, नीचे जा रहा हो, तो वह आंसर निगेटिव हाजाता है, ठीक है? तो वी डोंट नीट टू वरी अबाउट राइट, ठीक है? लेख गया हो, अगर अगर हो, तो यानि जो पुली के रिस्पेक्ट में एक विलास्टी है, वही पुली के रिस्पेक्ट में बी की विलास्टी होगी, क्योंकि जितना यह उपर जाएगा तो नहीं वो नीचे जाएगा ठीक है यह बात हमने पीछ डेराइब करके भी देखी अब है ना और उसी को हम लोग फिर से यूज कर रहे हैं कि विलासिटी आफ ए विल रिस्पेक्ट कुर्पुली is equal to velocity of P plus respect to so VA sorry minus is equal to VA minus VP is equal to minus of VB minus यानि आप लेख सकते हैं कि VA plus VB P is equal to two times यह आप लिख सकते हैं कि Vp is equal to velocity of O plus velocity of P 4 divided by और यही जो है यही वो जादू का pulley constraint है यही जो है वो जादू ही Puli Constraint समझ रहे this is the magical Puli Constraint इसको आप हट लो याद कर लो ठीक है बाड़ी सारी किता में ढूंढ लो सब में ना सीधे-सीधे लिख वा है कि XP is equal to X1 plus X2 by 2, derivation कहीं नहीं exist derivation मैंने करके दिखाया आपको यह आपको इसको आपने मैंने नेगेटिव लिग दिया है तो आप कुछ होगा तो आटोमेटिकली हो जाए रहा है तो इसी को अगर आप वेलास्टी को डिस्टेस्मेंट पे लिखना चाहां तो आप ऐसे रह सकते हैं इसको याद रखेंगे हमेशा जीवन भर इसको हम लोग याद रखेंगे हमेशा जीवन भर ठीक है इसको फिर से डिफरेंशेट कर लो वेलास्टी को तो अक्सलेरेशन भी बिल जाती है तो इसको फिर से कर डिफरेंशेट कर ले कोई बंडा तो वो कह सकता है कि कि एक इस इकोल टू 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 बाइट टू बाइट यह जब आप डानमिक्स के नुमारिकल करेंगे ना तो यह आपको बिल्कुल लाइफ सेविंग ब्रक की तरह होगा जो आपको काम आएगा कि आप फड़ा फड़ कर पारे होंगे एपी इस इप़ल टू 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 ऐटू बाइट यह बड़ेक बड़ी जो है कामगर चीज है बट इसमें कुछ कॉस्ण्स हैंकुछ कुछ कॉस्ण्स हैं तो आप लोगों को लेने पड़ेंगे या तो ध्यान आने पड़ेंगे जब क दिख जाती है कि हमने करा हमने के दिखना पड़ेगा सबके डारेक्शन को देखना पड़ेगा तो में कुछ-कुछ situations बना दे रहा है, यह हमारा xp हो गया है, यह इस string का movement हो गया x1, यह इस string का movement हो गया x2, यह देखो यहाँ पर क्या है बेटा, तीनों एक की direction हम देख रहे हैं सबको, तीनों कैसे है, upward, ठीक है, एक में ऐसे लेड़ा, देखे लेड़ा, यह xp है, upward है, यह x1 है, upward है, और यह x2 है, ठीक है, इस बेखेंगे, xp upward है, इसको इस बार मैंने downward ले लिया, x1 को, और x2 को मैंने upward लेखेंगे, ठीक है, तीन केसे मैंने यहाँ पर बनाई, यहाँ पर कैसे हम यह वाला constant लिखते हैं, देखेंगे, पुली वाले का रेफरेंस मानलो, कि जैसा पुली का है, वो कर लेखेंगे, यहाँ पर हम लिख सकते हैं, कि xp is equal to x1 plus x2 by 2, अब यहाँ पर लिखेंगे, xp is equal to x1 minus x2 by 2, देखें, xp और x1 उपर की तरफ है, x2 जो है, वो नीचे की तरफ है, इधर वाले में देखेंगे, तो क्या है, xp is equal to x2 minus x1 by 2, minus क्यों लगाया मैंने x1 के साथ, क्योंकि x1 नीचे जा रहा था, इसलिए मेरी मजबूरी है, मैं उसको क्या लगाऊँगा, minus लगाऊँगा, ठीक है, और देखते हैं, और भी वड़ी दो important है, वो भी देखने हूँआँए, यह नमेरे के नहीं बढ़ा कामन पामन, इधर व बांदी रसी ले, इसको टाई कर दिया, तो इसका movement 0 हो गया, इसको टाई कर दिया, तो इसका movement क्या हो गया, 0 हो गया, तो जब हम लिखेंगे, तो हम लिखेंगे, xp is equal to 0, plus x2 by 2, ज्यानि हम लिखेंगे, xp is equal to x2 by 2, समझ नहीं सिमिलर्ली दुसी दर भी रस्षी बांग सकते हैं दुसी दर रस्षी बांग देते हैं एक्स वन गेवन भी रस्षी यहां लिखेंगे दो टाहां लिखेंगे xp is equal to x1 plus 0 by 2, xp is equal to x1 by 2, ठीक है, वाँ समझ में आ रही है, जो पुली fix है, जो movement नहीं कर सकती है, उसकी displacement को क्या ले लिया जाएगा, 0 ले लिया जाएगा, अच्छा तो जो atwood वाली पुली थी, उसका क्या होगा, फिर अगर हमने सारा पंडा सीख लिया, atwood वाली पुली जो थी, देखिए जरा, atwood वाली पुली थी, वो क्या है कि यह fix थी यहांपे, ठीक है, यह x1, अभी बड़ा मदार है आपको, इस बार xp 0 होगया है, तो 0 is equal to x1 plus x2 by 2, यानि x1 is equal to minus x2, यानि एक उपर चलेगा, तो दूसरा नीचे चलेगा, x1 is equal to minus x2, मतलब एक अगर उपर चल रहा है, तो दूसरा नीचे चल रहा है, यही इस method की beauty है, कि सब कुछ with sign आपको देता है, ठीक है, आप गलती करोगे भी ना, तो भी यह करने नहीं देगा, आप गलत अगर ले भी लोगे, तो यह method जो है, आपको गलत होने नहीं देगा, x आपका निकलाया, displacement का relation निकलाया, एक बार differentiate करिए velocity, अगली बार differentiate करिए, this is the beauty of this method, right, चलिए, अचाए, एक इसका हम लगा के देख लेते हैं, question के आदे, एक question मैं बना रहा हूं, देखते हैं, कि कितना बना पतने है, झाल, झाल, अग रहा हूं, एक उ दोदिखाने हैं, सेजह हीं, वार निकलाया, ताउन हैं, यह अचार करिख ये एक प्रॉब्लम है कि दो पुली है और दो ब्लॉक लगे हुए है और इन दोनों ब्लॉकों के acceleration को क्या करना है relate करना है ठीक है एक पुली है दो ब्लॉक लगे हुए है दोनों के ऑटके दो कि यह वाली तो मीटोबी हुए और यह उपर जा रहा है और यह पुली मूपर जा रहा है और वी पुली वी सब्सक्राइब इसका displacement क्या हो गया उच्छा जीरो हो गया जितना ये पुली उपर चलेगी उतना ही ब्लॉक भी और पुली सीधे जोड़े हुए तो जितना ये पुली उपर जाएगी उतना ये ब्लॉक भी उपर जाएगा तो मैं लेख सकता हूँ कि